अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों आज हम शुरू करेंगे you know josh Malihabadi साहब के बारे में ये वीडियो, और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इनके बारे में जो इस बुक में दिया हुआ है। ये बुक का नाम है Nawa e Urdu class tenth ncert की बुक है ये, ठीक है, हाई स्कूल में चलती है। सो शुरू करते हैं कार्यक्रम। तो गाइस सबसे पहले हम बताएं आपको अट्ठारह सौ अंठानवे में, यानी उन्नीस सौ होने में दो साल कम थे, इनकी पैदाइश हुई थी। और उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है, यानी कि लगभग चौरासी इयर्स ये ज़िंदा रहे, इस दुनिया में रहे, ठीक है। उसके बाद इनकी रूह दूसरी दुनिया में चली गई। सो देखते हैं गाइस इनके बारे में क्या कुछ दिया गया है इस किताब में। शुरू करते हैं इसको रीडिंग करना, ठीक है। शब्बीर हसन, बे पे तशदीद है तो बे को दो बार पढ़ेंगे, शब और बीर। शब्बीर हसन खां नाम, यानी इनका नाम शब्बीर हसन खां है ना। नाम तखल्लुस जोश, तखल्लुस बोलते हैं पोइट्री नाम, जो उर्दू में जो एक नाम होता है शेर व शायरी में उसे हम बोलते हैं तखल्लुस, ठीक है। तो इनका तखल्लुस जोश जोश है और वतन मलिहाबाद था। मलिहाबाद जो कि यूपी में एक जगह है, you know that very well, Unnao में कहीं, सॉरी उन्नाव में नहीं, कहीं यूपी में जगह है। पैदाइश लखनऊ में हुई। इल्मो अदब, यानी इल्मो अदब, वाव को मीम से मो कर देंगे, इल्मो अदब। हालांकि इल्म अलग चीज़ है, इल्म मतलब एजुकेशन, अदब यानी लिटरेचर। तो इल्म वो वाव वो जो है इसका मतलब है और, इल्मो अदब यानी इल्म और अदब की रिवायत, रिवायत यानी ट्रेडिशन ख़ानदान में बुज़ुर्गों से चली आ रही थी। अब यहाँ से ये पता चलता है कि इनके सभी लोग जो दादा परदादा थे सब पढ़े लिखे लोग थे, ठीक है। जोश की इब्तदाई तालीम व तरबियत घर पर हुई। तालीम बोलते हैं एजुकेशन, और तरबियत यानी एक तरह से ट्रेन करना, ट्रेनिंग है ना। अरबी व फारसी यानी वाव का मतलब वही, और अरबी व फारसी में अच्छी इस्तेदाद पैदा की। इस्तेदाद, इस्तेदाद मतलब होता है गाइस सलाहियत या काबिलियत। उसके बाद लखनऊ, सीतापुर, आगरा और अलीगढ़ में तालीम हासिल की। तो ये सब जितने भी शहर हैं, लखनऊ, सीतापुर, आगरा, अलीगढ़, ये सब यूपी में है। तो आप समझ सकते हैं यूपी पहले पढ़े लिखे पढ़े लिखे लोगों की एक ख़ास पसंदीदा जगह रही है। सो आगे देखते हैं। उन्नीस सौ सोलह में वालिद के इंतकाल के बाद वो कलकत्ता, जो आपके इस वक्त है कोलकाता, चले गए। यहाँ उनकी मुलाकात रविंद्रनाथ रविंद्रनाथ टैगोर से हुई। टैगोर की शख्सियत यानी पर्सनालिटी और शायरी ने जोश को मुतासिर किया, यानी काफ़ी प्रभाव डाला इनकी इनकी भी शख्सियत पर। किसकी शख्सियत ने? रविंद्रनाथ टैगोर साहब की शख्सियत ने, क्योंकि वो भी एक बहुत मशहूर शायर रहे हैं, है ना, अपने ज़माने के।
1924 में वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी जो कि हैदराबाद में है, हैदराबाद के दारुल तर्जुमा, दारुल मतलब होता है घर, तर्जुमा यानी ट्रांसलेशन, ठीक है, तो जहाँ पे ट्रांसलेशन या तर्जुमा होता होगा वहाँ ये गए, ठीक है। दारुल तर्जुमा में नाजिर अदब, ठीक है। अब यहाँ एक वर्ड है नाजिर। नाजिर का क्या है कि देखिए एक किस्म का एक सरकारी ओहदा होता है ना, एक you know एक पोस्ट होती है, पोजीशन होती है, या इसका और दूसरा मीनिंग देखें तो इंस्पेक्टर जनरल। तो यहाँ पे इंस्पेक्टर जनरल तो नहीं थे, लेकिन एक तरह से एक पोस्ट थी नाजरी की, है ना। दारुल तर्जुमा में नाजिर अदब के ओहदे पर मुलाजिम हो गए, यानी उन्होंने वहाँ एक जॉब करनी शुरू कर दी। 1934 में दिल्ली आ गए, जहाँ उनके कई शायरी मजमुए शाया हुए। शायरी यानी पोइट्री है ना, ये सब जो भी पोइट्री उन्होंने की थी, मजमुए यानी कि एक पूरी पोइट्री को एक जगह एक जगह लिख कर उन्होंने एक बुक शाया की होगी, ठीक है। तो एक नहीं कई बुक शाया की हैं, तो उसमें देखिए सबसे पहले रिसाला यानी कि मैगजीन, ये बुक नहीं थी गाइस, ये रिसाला था। ये रिसाला जो कि पंद्रह दिन में या हफ्ते भर में या महीने भर में एक बार निकलता है, ठीक है, उसे हम मैगजीन या रिसाला उर्दू में बोलते हैं, ठीक है ना। उसके बाद वो पूना की एक फिल्म कंपनी में मुलाजिम हो गई। तो जैसा कि आप जानते हैं फिल्मों में उर्दू का बहुत ज़्यादा ही इस्तेमाल होता है आज भी और पहले भी, तो इसीलिए ये फिल्म कंपनी में भी लग गए थे, इन्होंने काम किया था, ठीक है। आज़ादी के बाद हुकूमत हिंद के रिसाले आजकल दिल्ली के मुदीर मुकर्रर हुए, यानी दिल्ली में एक रिसाला यानी मैगज़ीन थी तो आजकल जिसका नाम था, है ना, उसमें भी ये मुदीर यानी कि एडिटर के तौर पे थे ये मुदीर, ठीक है। 1955 में उन्हें पद्म भूषण के एजाज़, एजाज़ बोलते हैं एक तरह से अवार्ड, है ना, तो 1955 में उन्हें पद्म भूषण के एजाज़ से नवाजा गया। इस्लामाबाद पाकिस्तान में है जो कि में उनका इंतकाल हुआ, तो शायद आखिरी वक्त में वहाँ इनका इंतकाल हो गया, ठीक है। अब देखते हैं आगे। josh Malihabadi इंतहाई कादिरुल कलाम शायर थे। कादिरुल कलाम यानी कि जिससे शायरी और सुखनगोई यानी कि लिटरेचर में कुदरत हासिल हो, उस पर काबू हासिल हो, बस हो उसका काफ़ी मतलब अच्छा हाथ हो उसका, ठीक है ना, उसमें उसी कहते हैं कादिरुल कलाम होना, यानी बहुत अच्छी पकड़ होना। उनका पहला मजमुआ कलाम यानी कि जो उनकी शेर शायरी थी, शेर शेर वगैरह जो उन्होंने लिखे थे पोइट्री वगैरह, उनकी पहला मजमुआ यानी सारी शायरी को एक जगह एक जगह करके उन्होंने एक कलाम निकाला, अपना बुक निकाली रूह अदब, है ना, उनतीस यानी उन्नीस सौ उनतीस में शाया हुआ, पब्लिश हुआ, ठीक है। उसके बाद उनके कई मजमुए मंजर आम पर आए। मंजर आम पर आना यानी सामने आए, दुनिया के सामने आए, ठीक है ना, छपे, लोगों ने पढ़ा, उसे बोलते हैं मंजर आम पर आना यानी सरे आम हो जाना, सबके सामने आ जाना।
पर आई जिनमें शोला व शबनम, तो ये देख सकते हैं, ठीक है। मजमूए कलाम की बात चल रही है यहाँ पे, यानी कि उनके बहुत सारे जो और भी शेर व शायरी थी, बुक थी, तो शोला शबनम भी आया है ना। हर्फ व हिकायत, हर्फ माने बात, हिकायत मतलब भी बात, हिकायत मतलब दास्तां भी है, किस्सा भी है, तो एक ये भी आया हर्फ व हिकायत। तो आप गाइस ये आप याद रखिएगा कि josh Malihabadi के रूह अदब में ये वो थे, ठीक है। उनका पहला कलाम रूह अदब उन्नीस सौ तीस में आया, उसके बाद जो है शोला शबनम, हर्फ व हिकायत और सुंबुल सलासल। तो ये वो नाम है जो एग्ज़ाम में या एंट्रेंस टेस्ट में पूछ लिया करते हैं, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, josh Malihabadi ने ये लिखे थे, काबिल ज़िक्र हैं, यानी कि काफ़ी फेमस हैं, ठीक। उनका आखिरी शायरी कारनामा नामुकम्मल तवील नज़्म हर्फ आखिर है, यानी कि कारनामा नामुकम्मल यानी वो काम जो अधूरा रह गया, और तवील नज़्म यानी कि एक लंबी बड़ी नज़्म है, वो है हर्फ आखिर है, यानी उनका आखिरी जो है, ठीक है ना। नस्र में यानी कि नस्र बोलते हैं शायरी से जो जो शायरी के अलावा हो, यानी नज़्म गज़ल रुबाई से अलावा हो उसे बोलते हैं नस्र, यानी स्टोरी या किस्से, ये सब जो हम पढ़ रहे हैं ये भी नस्र की एक फॉर्म है, ठीक है। तो नस्र में उनकी मारूफ, मारूफ मतलब होता है फेमस, ठीक है, मशहूर, प्रसिद्ध। उनकी मारूफ किताब उनकी आप बीती यादों की बारात है। एक होता है बारात, यह है बारात, तो यादों की बारात अगर आपसे कोई पूछे तो आप नाम ले लीजिएगा, josh Malihabadi साहब ने लिखी है। और बल्कि लिखी क्या उनकी आप बीती, आप बीती बोलते हैं जो अपने खुद के ऊपर जो गुजरी हुई दास्तानें हैं, कहानियाँ हैं, किस्से हैं असल, उसे ही जब लिखते हैं अपने ऊपर तो उसे बोलते हैं आप बीती, ठीक है। सो दोस्तों आगे देखते हैं क्या है। जोश, जोश यहाँ पे तखल्लुस है इनका, तो नाम तो आपको पता ही चल गया। जोश ने गज़लें और रुबाइयाँ भी कही हैं। गज़लें आप समझ सकते हैं, गज़ल की तारीफ़ मैंने कई मरतबा बताया है। रुबाइयाँ यानी चार मिसरों की जो चार लाइनों की जो नज़्म गज़ल जो भी समझ लें आप, नज़्म होती है उसे हम बोलते हैं रुबाई, है ना। जोश ने गज़लें और रुबाइयाँ भी कही हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर यानी बेसिकली बुनियादी तौर पर वो नज़्म के शायर हैं, यानी नज़्म के नज़्म के लिए ये काफ़ी मशहूर रहे josh Malihabadi साहब, ठीक है। इब्तदा में यानी शुरू में उनकी नज़्मों का मौजू फितरत, मौजू यानी उनका जो शुरू में जो उनकी नज़्मों का जो टॉपिक था वो फितरत की तस्वीर कशी। तस्वीर कशी बोलते हैं एक तरह से किसी चीज़ की तस्वीर खींचना या तस्वीर निकालना, ठीक है। तो फितरत का मतलब होता है गाइस, वैसे तो आदत भी होता है फितरत का मतलब, है ना। फितरत के बहुत सारे मीनिंग है जिसमें कुदरती हालात या नेचर, है ना। नेचर दो होता है, एक आदत भी होता है या फिर एक नेचर जो कुदरत जो ऊपर वाले ने बनाया है उसे भी नेचर बोलते हैं, फितरत बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो फितरत है यहाँ पे नेचर वाला है, यानी इको फ्रेंडली जो हम पहाड़ और ये झरने, नदियाँ, ठीक है, ये चश्मे, ये फितरत, यह वाली फितरत की बात चली, ये वाले नेचर की बात चली, वो आदत वाली नेचर नहीं है ना। तो इनका मौजू यानी कि इनका टॉपिक जो रहा है नज़मों में फितरत की तस्वीर कशी, यानी कि नेचर के ऊपर रहा है, है ना, कुदरत के ऊपर रहा है, ठीक है, था, जिसकी वजह से उन्हें शायर फितरत कहा जाता है। अगर आपसे कोई पूछे कि शायर फितरत किसको कहते हैं तो आप नाम लेंगे josh Malihabadi साहब का, ठीक है। तहरीक आज़ादी की ज़ेर, तहरीक आज़ादी के ज़ेर, ज़ेर असर, यानी ये भी जब ये थे जिस ज़माने में, उस ज़माने में किसका, जब इनकी शुरुआती जवानी थी तो ये आज़ादी नहीं थी, जबकि बल्कि यहाँ पे हुकूमत हिंद नहीं थी, बल्कि यहाँ पे हुकूमत अंग्रेज़ों की चल रही थी और ये सभी लोग, इनके अलावा सभी लोग चाहते थे कि आज़ादी मिले हमें अंग्रेज़ों से। तो कहते हैं कि तहरीक बोलते हैं रेवोल्यूशन, तहरीक आज़ादी यानी आज़ादी की जो रिवोल्ट थे, रिवोल्टी करने वाले थे, तहरीक आज़ादी के ज़रिए सर उन्होंने हुब्बे वतन, हुब्बे वतन बोलते हैं वतन की मोहब्बत, हुब्बे वतन के गीत गाए और सियासी मसाइल को मौजू बनाया। सियासी मसाइल यानी सियासी यानी कि सियासी बोलते हैं पॉलिटिकली, ठीक है ना, और प्रॉब्लम मसाइल, ठीक है, प्रॉब्लम्स मसाइल और मस, मसला सिंगुलर होता है, मसाइल प्लूरल होता है, ठीक है। अपने वलवला अंगेज़, वलवला बोलते हैं गाइस चीखने वाला या शोर, जोश खरोश जिसके अंदर हो, और अंगेज़ बोलते हैं पैदा करने वाला, यानी जिसके अंदर जोश, जोश और जिसकी बातें सुनकर जोश और जोश खरोश पैदा हो जाए, यानी कि इंसान के अंदर एकदम से किसी चीज़ के कुछ काम, कुछ काम करने का हौसला एकदम जोश आ जाए, पैदा हो जाए, ठीक है। तो इनकी बातें ऐसी ही थी, ठीक है ना। अपने वलवला अंगेज़ लब लहजा, लब लहजा बोलते हैं जो बोलने का स्टाइल होता है, जिस तरह से किस तरह से हर आदमी अपने अपने अल्फाज को निकालता है, ठीक है। एक ही लाइन दस लोग दस तरह के, दस तरह के लहजे से बात करते हैं, ठीक है ना, स्टाइल जो होता है। तो लब लहजे की वजह से शायर इनकलाब कहा कहलाए, यानी josh Malihabadi शायर इनकलाब भी कहलाते हैं। सो दोस्तों इनकी जो नज़्म है, है ना, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में सुनाऊंगा। सो काफ़ी अच्छी और बेहतरीन है। इसका नाम है गर्मी और देहाती बाजार, ठीक है ना। तो आज की कहानी गाइस इतनी ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ठीक।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उन तक पहुंचाइए हमारी सभी वीडियोस को जिनको इन वीडियोस को देखने की ज़रूरत है। चलिए फिर मिलते हैं आपसे, बाय बाय, टेक केयर।